बाजपां सरकार की काम करने की स्पीड हमारे लक्ष कितने बड़े होते हैं, हमारा हौसला कितना बड़ा होता है, वो आज पूरी दुनिया देख रही है। रादनी अदेख जी, एक वहां कहावत है, हमारे उत्तर प्रदेश में खास एक कहावत कही जाती हैं, नव दिन चले अधाई कोस। और मुझे लगता है कि एक कहावत पूरी तरह कॉंग्रेस को परिभासित है। कॉंग्रेस की सुस्तरफतार का कोई मुखाबला ने है। आज देश में, आज देश में, आज देश में, आज देश में, जिस रप्तार से काम हो रहा है, कॉंग्रेस सरकार इस रप्तार की कलपना भी नहीं कर चाथे हैं. हादणी अद्डग जी शहरी गरीबों के लिए हमने गरीबों के लिए चार से घर हमने गरीबों के लिए आदिने दिख जी हमने गरीबों के लिए चार करोड धर बनाए और शहरी गरीबों के लिए 80 लाग पक्के मकान शहरी गरीबों के लिए बने कॉंग्रेस की रप्तार से घर बने होते तो क्या हुआ होता बैस का हिसाब लगाता हूँ अगर कॉंग्रेस की जो रप्तार थी उस प्रकार से चला होता तो सो साल लगते इतना काम करने में पांच पीडिया घुजर जाती है आधने तिक जी दस वर्थ में 40,000 किलोमेटर रेलवे ट्रेक का इलेक्टिफिकेशन हुआ अगर कॉंग्रेस की रफ्तार से देश चलता इस काम को करने में 80 साल लग जाती है एक प्रकारते चार पीडियां गुजर जाती है आधने तिक जी हमने 17 करोड अधिक गैस कनेक्शन दिये यह मैं 10 साल का हिटाफ दे रहा हूँ अगर कॉंग्रेस की चाल से चलते तो यह कनेक्शन देने में और 60 साल लग जाते तीन पीडियां धुए में खाना पकाते पकाते गुजर जाती है अधने दिक जी हमारी सरकार ने सेनिटेशन कबरेज 40 परसंट से 100 परसंट तक पहुंची है अगर कॉंग्रेस की रफ्तार होती है तो यह काम होते होते 60-70 साल और लगते और कम से कम तीन पीडियां गुजर जाती लेकिन गारंटी नहीं होता कि नहीं होता आधर नियर्दिक जी कॉंग्रेस की जो मानसिकता है जिसका देश को बहुत बुक्षान हुआ है कॉंग्रेस ने देश के सामर्थ पर कभी भी विश्वास नहीं किया वे अपने आपको शासक मानते रहे और जनता जनारदन को हमेशा कबंतर आँखते गए छोटा आँखते गए अधर नियर्दिक जी देश के नागरी कोंग लिए कैसा सोचते थे मैं जानता हूँ मैं नाम बोड़ते हूँ उनको जड़ा चुबन होगी लेकिन 15 अगस्त लाल की ले से प्रदान मंत्री नहरू ने जो कहा था वो मैं जड़ा पढ़ता हूँ लाल के लिए से भारत के प्रथम प्रदान मंत्री ने जो कहा था वो पढ़ रहा हूँ नहरू जी ने उन्हेंने कहा था हिंदुस्तान में काफी महनत करने की आदत आम तोर से नहीं है हम इतना काम नहीं करते जितना की युरोप वाले या जपान वाले या चीन वाले या रूस वाले या अमेरिका वाले करते हैं यह नहरू जी लाल के लिए से बोल रहा है यह ना समझीए यहां ना समझेए यहां ना समझेए कि वह कौमे यह ना समझेए कि वह कौमे कोई जादू से खुशाल हो गई वो मैनज से हुई है और अक्ल से हुई है यह उनको सर्टिपिकेट दे रहे है भारत के लोगों को नीशा दिखा रहे है यानि यानि नहरू जी यानि नहरू जी की भारतियों के प्रति सोच थी कि भारतिया आलसी है नहरू जी की भारतियों के लिए सोच थी के बारतिया कम अक्रा के लोग होते हैं और आधनी अद्धक जी इंद्राजी की सोच भी उससे ज़्यादा अलग नहीं थी इंद्राजी ने जो लाल के ले से लाल के ले से पंद्रा अगस को कहा था लाल के ले से पंद्रा अगस को इंद्राजी ने कहा था बुर्भाग्यवर्ष हमारी आदत ये हैं कि जब कोई शुब काम पूरा होने को होता है तो हम आत्मत तुरुष्टी की भावना से गस्त हो जाते हैं और जब कोई कठिनाई आ जाती हैं तो हम नाउमीद हो जाते हैं कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट ने ही पराज भावना को अपना लिया है आज कॉंग्रेस के लोगों कर देखते के लगता है कि इंद्रा जी बले देश के लोगों का आकलन सही न कर पाएं लेकिन कॉंग्रेस का एक दम सटी का आकलन होना इसकी आप कॉंग्रेस के साही परिवार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसाही समझते थे और आज भी आज भी वही सोच देखने को मिलती है माने अद्धक जे